नमस्कार दोस्तों, फर्स्ट जनवरी 2021 से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने positive payment system का चालू किया है हमारे देश में। Positive payment system है क्या, काम कैसे करता है और आपको एज एन बैंकर कौन-कौन सी चीज जरूर जानना चाहिए positive payment system के बारे में, इस चीज के बारे में होगी बात इस वीडियो में। Positive pay system बेसिकली एक सेकेंडरी वेरिफिकेशन या सेकेंडरी ऑथेंटिकेशन है in the case of cheque payment. पहले समझते हैं कि चेक का जो सिस्टम है ये काम कैसे करता है। इनमें बेसिकली चार चीजें हैं। एक होती है ड्रॉवर, जो कि है आप जो चेक पे साइन करते हैं, और दूसरी होती है जो है drawee bank, यानी कि आपका बैंक, जिस बैंक के साथ आपका रिलेशन है। हो सकता है वो ICICI bank, HDFC bank, SBI bank, जिस भी बैंक के साथ आपका रिलेशन है वो है drawee bank. और तीन नंबर पे है payee, यानी कि जिसको आप अपनी चेक इशू करते हैं। कोई एक पर्सन के नाम पे हो सकता है या कोई एक कंपनी के नाम पे हो सकता है, जिसके नाम पे आप चेक इशू करते हैं। और इन सब के बीच में रहता है Cheque Truncation System, जिसे हम CTS के नाम से भी जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, CTS, non CTS check आपको याद होगा कुछ साल पहले इसे मैंडेटरी किया गया था, तो वो CTS का जो सिस्टम है वो भी इस पे इन्वॉल्व है। अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये बताया कि जितने भी हायर वैल्यूज चेक है, जो भी चेक का वैल्यू पचास हजार या पचास हजार के ऊपर के है, आप किसी को इशू करते हो, उस चेक का कुछ डिटेल आपको अपनी बैंक को अलग से बताना पड़ेगा। जैसे कि उस चेक के ऊपर लिखे हुए कोई एक, आ, पर्सन या कोई कंपनी का नाम, उस चेक का जो डेट है, उस चेक का रकम एटसेट्रा। अभी ये जो सारे इंफॉर्मेशन है ये अपने बैंक को कई सारे, आ, चैनल के थ्रू दे सकते हो। आप अपने बैंक को SMS करके बता सकते हो, आप आपके बैंक की जो मोबाइल बैंकिंग सिस्टम है उनमें जाके बैंक को इन्फॉर्म कर सकते हो, internet banking से इन्फॉर्म कर सकते हो, या आप चाहो तो बैंक में विजिट करके बैंक को इन्फॉर्म कर सकते हो। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आप अपने बैंक को देते हो, उसके बाद आपका बैंक ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है ये CTS के सिस्टम में फीड करेगा, और जो दी हुई चेक है उस चेक के साथ आपका दी हुई इंफॉर्मेशन अगर मैच हो जाती है तो वो चेक क्लियर हो जाएगा आगे जाके। अगर इंफॉर्मेशन मैच नहीं होता तो CTS उस चेक को फ्लैग कर देगा। लास्ट ईयर 2020 को एक लाख पचासी हजार करोड़ का बैंक फ्रॉड हुआ है, और ये जो फ्रॉड हुआ है ये basically cheque fraud, cyber fraud और जितने भी, आ, छोटे बड़े फ्रॉड है वो सब इंक्लूडेड है। तो मेरे हिसाब से ये एक बहुत बढ़िया स्टेप है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लिया है चेक फ्रॉड से बचने के लिए। तो अभी सवाल ये आता है कि क्या positive payment system मैंडेटरी है सारे कस्टमर्स के लिए? जी नहीं दोस्तों, ये चीज़ को मैंडेटरी नहीं किया गया है। अगर आप एज एन कस्टमर चाहते हो तो आप इस सिस्टम को अपने बैंक के पास जाके रिक्वेस्ट करके चालू करवा सकते हो आप अपने अकाउंट पे। आ, लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना यह है पाँच लाख रुपया या उससे ज़्यादा की जो भी cheque payment है उस पर positive payment system bank mandatory कर देगा। तो आशा है इस वीडियो में आपको positive pay system के बारे में थोड़ा सा क्लियरिटी मिला होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट करके बताइए। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।